जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, अभी अप्रैल का महीना चल रहा है और अभी मई का महीना इसके बाद आने वाला है। इस मई के महीने में ग्रहों की स्थिति के अनुसार, नक्षत्रों की स्थिति के अनुसार जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर एस है, यानी जिन लोगों का नाम एस से शुरू होता है, उनके लिए ये मई का महीना कैसा रहने वाला है, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है कि यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, एस नाम से शुरू होने वाले सभी हमारे दर्शकों के लिए ये मई माह का महीना कैसा रहेगा, इसकी चलिए हम जानकारी ले लेते हैं। इस महीने में दोस्तों जो ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, तो सूर्य जो है वो चौदह मई को वृषभ राशि में गोचर करेंगे। वृषभ राशि में राहु बैठे हुए हैं, राहु के साथ युति करेंगे। और बुध एक मई को ही वृषभ राशि में चले जाएंगे, जहां बुध और राहु की युति हो जाएगी। ये बहुत महत्वपूर्ण है, बुध और राहु की युति, और ये महीने की शुरुआत से ही है, यानी कि एक मई से ही शुरू है और पच्चीस मई तक ये वृषभ राशि में रहेंगे। उसके बाद मिथुन राशि में चले जाएंगे। शुक्र जो है वो चार मई को राशि बदलेंगे और वृषभ राशि में आ जाएंगे, और सूर्य चौदह मई को आ जाएंगे। यानी इस महीने में चार ग्रह वृषभ राशि में होंगे। सूर्य, बुध, शुक्र और राहु पहले से विराजमान है। चार ग्रह, चतुर्ग्रही योग बनेगा इस महीने में, जो काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसके अलावा ग्रहों की स्थिति उसी अनुसार है। शनि मकर राशि में बैठे हैं, गुरु कुंभ राशि में बैठे हैं, राहु वृषभ में ही हैं, केतु वृश्चिक राशि में बैठे हैं, मंगल मिथुन राशि में बैठे हैं। तो अब इसके अनुसार ही जो है इसकी जो ग्रह नक्षत्रों की स्थिति आपकी दिनचर्या में परिवर्तन लेकर आएगी, आपके आर्थिक जीवन में परिवर्तन लेकर आएगी, आपके लव रिलेशन में, आपके पारिवारिक जीवन में, आपकी शिक्षा में, आपके काम काज में, हर चीज़ में इसका असर होने वाला है। इसके अलावा इस महीने में एक चीज़ और है कि छब्बीस मई को पूर्णिमा तिथि है और इस पूर्णिमा तिथि पर चंद्र ग्रहण होने वाला है, जो कि खग्रास चंद्र ग्रहण होगा और ये वृश्चिक राशि में लगने वाला है। तो इसका भी बड़ा बेनिफिट होगा, कुछ बेनिफिट भी होगा, कुछ सावधानियां भी रखनी होंगी। और देखिए, हर महीने में चार गजकेसरी योग बनते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इन डेट्स को आप नोट करके ज़रूर रख लें।
पहला जो गजकेसरी योग बनेगा वो बनेगा पाँच मई को, दूसरा बारह मई को बनेगा, तीसरा बीस मई को बनेगा, चौथा छब्बीस मई को बनेगा। अब ये गजकेसरी योग चंद्र और गुरु की युति से बनते हैं और ये जो योग है ये कहीं ना कहीं धन की आवक को बढ़ाने वाले होते हैं, धन को तेज गति से प्राप्त कराने वाले होते हैं। अब आ जाते हैं हम राशि पर कि आपके लिए ये महीना क्या खास लेकर आया है। इस महीने में व्यापारियों के लिए ज़्यादा संभावनाएं होंगी अपने कामकाज को बढ़ाने की। कुछ नए समझौते करने के अवसर प्राप्त होंगे। अपने कामकाज करने का तरीका आपको बदलना होगा। कुछ नए व्यक्तियों से सोशल मीडिया के थ्रू आपकी भेंट हो सकती है, बातें हो सकती हैं, जिसके द्वारा आप कुछ नई रणनीति अपने कामकाज में अपना सकते हैं और जिससे आप कई अलग तरह के व्यापारिक अवसर के द्वार खोल पाएँ। कोई भी निर्णय आप अपने कामकाज को लेकर लेते हैं तो उसमें अच्छी तरह से आपको सोच विचार करना है, उसके बाद आगे बढ़ना है। जो लोग नौकरी पेशा हैं उनका अपनी नौकरी से थोड़ा मोहभंग हो सकता है, परेशान हो सकते हैं, काम का प्रेशर ज़्यादा रह सकता है। ऐसे में आपको ज़्यादा ध्यान रखना होगा और देखिए अपनी बचत करने पर ज़्यादा ध्यान रखने की आपको आवश्यकता होगी ताकि आप इस बचत का इस्तेमाल भविष्य में कर सकें। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखकर चलना है। दूसरी तरफ अगर शिक्षा और करियर की बात करें तो अगर आप फैशन के फील्ड से जुड़े हैं या फिर आप कंप्यूटर फील्ड से जुड़े हैं, मैनेजमेंट की तैयारी कर रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं वो इन चीज़ों की पढ़ाई कर रहे हैं, तो उनके लिए ये महीना बड़ा उत्तम साबित होने वाला है। इन फील्ड से जुड़े हुए स्टूडेंट्स के लिए, काम करने वाले लोगों के लिए इस महीने में कई ऐसे अवसर प्राप्त होंगे जहां आपको अपनी जो आपकी जो प्रतिभा है, जो आपका हुनर है, उसको दिखाने का मौका मिलेगा। इस दौरान स्कूल के बच्चों की रुचि दूसरे क्षेत्रों में ज़्यादा रहेगी, पढ़ाई थोड़ी डिस्टर्ब ज़रूर रह सकती है और ध्यान देना होगा आपको अपनी पढ़ाई की तरफ। मेडिटेशन कर सकते हैं आप, योग कर सकते हैं खुद को फोकस्ड करने के लिए। आपके अंदर जो कला है उस कला को निखारने में अपनी मदद आप ज़रूर करें, कला को निखारें। आप किसी ऑनलाइन कोर्स से जुड़ सकते हैं, कहीं ना कहीं से ऐसी आप चीज़ें जोड़ें जो आपकी कला को निखार सकता है और उस कला का प्रयोग आप कर सकते हैं। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी जो विद्यार्थी कर रहे हैं वो भी कुछ नए विकल्पों की तलाश करेंगे जो भविष्य में उनके काम आएगा। इस समय जो इनके सीनियर्स हैं वो बेहद मददगार साबित होंगे, जो आपकी राह को सुनिश्चित करेंगे कि आप किस राह में आगे बढ़ना है। प्रेम जीवन की बात यदि की जाए तो प्रेम जीवन में थोड़ी सावधानी रखें। आपकी अपने साथी से किसी बात को लेकर मनमुटाव होने की आशंका ज़रूर बनी हुई है, जिसकी वजह से थोड़ा सा तनाव हो सकता है। इस दौरान आपका ध्यान ज़्यादातर दूसरी चीज़ों पर होगा, कुछ ज़्यादा सोचने पर आप ध्यान देंगे, चीज़ों को गहराई से सोचेंगे और गहराई से जब आप किसी चीज़ को सोचते हैं तो तनाव होना तो निश्चित है।
तो थोड़ा सा यहाँ आपको थोड़ा पोलाइट होने की आवश्यकता होगी, वरना आप निराश, निराशा से आप भर सकते हैं। ऐसे में आप थोड़ा खुद को समझने का प्रयास करें और साथी के साथ ज़्यादा समय स्पेंड करें, उनसे बातचीत करें। बातचीत करके किसी भी प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन आप निकाल सकते हैं। इस राशि के जो सिंगल जातक हैं और वो मिंगल होने की आशा रखते हैं, यानी कि वो शादी विवाह में रुचि रखते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो आपके लिए कुछ सकारात्मक बातें हो सकती हैं और ये सकारात्मक बातें आपके जीवन में बहुत जल्द किसी खास को लेकर आने वाली हैं। इस दौरान विवाह की प्रतीक्षा कर रहे हैं तो आपकी बुआ पक्ष से या आपके मामा पक्ष की तरफ से कुछ अच्छे रिश्तों के प्रस्ताव आ सकते हैं, तो सोच समझकर आपको वहाँ अपने रिश्तों के लिए आगे बढ़ना होगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो ये महीना स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहने वाला है। आप खुद को काफ़ी तरोताज़ा महसूस करेंगे, लेकिन जिनको पेट संबंधी समस्या है उनको थोड़ा सा अवॉइड करना होगा। ज़्यादा मसालेदार भुना खाना खाना उनको थोड़ा अवॉइड करना है। पौष्टिक आहार ही ग्रहण करें तो अच्छा है। अपनी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाएं, इम्यूनिटी का खास तौर पर ख्याल रखें, क्योंकि अभी एक बार फिर से महामारी अपनी चरम पर पहुंच चुकी है। तो ऐसी स्थिति में आप घर में रहकर खुद को उस मुकाम तक पहुंचा सकते हैं जहां आप घर पर रहकर कला को निखार सकते हैं, लोगों के सामने खुद को प्रस्तुत कर सकते हैं। मानसिक रूप से एकदम फिट रहने की कोशिश करें। अगर आप मानसिक रूप से स्वस्थ रहते हैं तो मन में नए विचार आएंगे, रचनात्मकता बढ़ेगी और आप ज़्यादा ध्यान लगा पाएंगे जहां भी आप जिस भी क्षेत्र में काम करना चाहते हैं। तो इसीलिए आपको स्वस्थ रहना होगा। अब देखिए, अगर आप सरकारी नौकरी करते हैं तो इस दौरान आपको अपने अधिकारियों से या राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोगों के साथ उलझने से बचना होगा। इस टिप को आप याद रखें, वरना आपकी नौकरी पर संकट आ सकता है, आप परेशान हो सकते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान रखें। बाकी इस महीने में चंद्र ग्रहण होगा जो कि 26 मई को है और ये खग्रास चंद्र ग्रहण है। खग्रास चंद्र ग्रहण यानी कि इसका सूतक काल भारत में नहीं लगेगा, भारत में ये ग्रहण दिखाई भी नहीं देगा, लेकिन उसका जो प्रभाव है वो ज़रूर होगा। तो उसकी जानकारी हम आपको आगे देंगे। बाकी ज़्यादा जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।